इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे ट्राइडेंट के बारे में, जिसने कि क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया। तो चलिए देखते हैं कैसे रहे नंबर्स। तो आज के दिन जो बीओडी में अनाउंसमेंट हुई है वो क्वार्टर वन को लेके हुई है और सेकंड चीज़ एक अपॉइंटमेंट हमें देखने को मिल रही है मिस्टर राजीव दीवान की as a non executive director. तो चलिए देखते हैं कंसोलिडेटेड नंबर्स ट्राइडेंट के कैसे रहे। सारे फिगर मिलियंस में इन करोड़ में बात करें, क्वार्टर वन की अर्निंग से फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा थर्ड रो में है, थर्ड कॉलम में है। पहले रिवेन्यू की बात करते हैं जो कि 1493 से 1742 पे आ गया, क्वार्टरली 1682 से 1742 पे। तो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह रेवेन्यू बढ़ा है। उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम जो कि 1505 से 1757 पे आ गई, क्वार्टरली 1700 से 1757 पे। तो ओवरऑल इनकम कंपनी की क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह बढ़ी है। नंबर सारे मिलियंस में, इन करोड़ में बात कर रहे हैं। और मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो 1750 करोड़ के करीबन का अनुमान लगाया गया था, जो कि बीट होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। देन उसमें आप एक्सपेंसेस देखेंगे तो 1383 से 1655 पे आ गए ईयरली और 1622 से 1655 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं टोटल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में 91 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 73 पे आ गया और क्वार्टर फोर में 59 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 73 पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो काफ़ी अच्छा जंप है, बट साल दर साल बेसिस पे कंपनी के प्रॉफिट गिरे हैं इस बार। और मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का ऐसा अनुमान था कि लास्ट ईयर जितना प्रॉफिट था क्वार्टर वन में उससे ज़्यादा, यानी कि 98 करोड़ के अप्रॉक्स देखने को मिलेंगे, जो कि बिल्कुल भी मैट होता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में ईयरली प्रॉफिट कम हुए तो ईपीएस भी पॉइंट वन नाइन से पॉइंट वन फाइव पे आ गया, क्वार्टरली पॉइंट वन वन से पॉइंट वन फाइव पे। तो जिस तरीके से प्रॉफिट हुए सेम ईपीएस भी हमें देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल मिक्स तरीके के रिजल्ट है और मार्केट एस्टिमेट में जितना प्रॉफिट था उसको भी नंबर्स बीट नहीं कर पाए। तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है थोड़ा बहुत करेक्शन भी देखने को मिल सकता है। तो आपके पास ट्राइडेंट के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।